साथियों, भारत लोगतंतर की जननी है, मजरब डेमोक्रेसी है, हम अपने लोगतंतरिक आदर्शों को सर्वोपरी मानते हैं, अपने सम्विधान को सर्वोपरी मानते हैं, इसलिए हम 25 जुन को भी कभी भुला नहीं सकते, यह वही दिन है जब हमारे देश पर एमर्जंसी थो पी गई थी, यह भारत के इत्यास का काला दौर था, लाखों लोगों ने इमर्जंसी का पूरी ताकत से विरोत किया था, लोगतंतर के समर्थकों पर उस दौरान इतना अत्याचार किया गया, इतनी यातनाएं दी गई, कि आज भी मन से हर उड़ता है, इन अत्याचारों प पुलीस और प्रशासंद वाला दी गई सजाओं पर बहुत सी पुस्तके लिखी गई है, मुझे भी संगर्स में गुजरात नाम से किताब लिखने का हुस्समे मोका मिला था, कुछ दिनों पहले ही, इमर्जंसी पर लिखी एक और किताब मेरे सामने आई, जिसका सिर्षक है टॉर्चर और पॉलिटिकल प्रिजनर्स इन इंडिया, एमर्जंसी के दोरां छपी इस पुस्तक में वर्णन किया गया है, कि कैसे उस समय के सरकार लोग तंत्र के रखवालों से कुरूरतम ब्यहवार कर रही थी, इस किताब में धेर सारी केस्टरीज हैं, बहुत सारी चित मैं चाहूंगा कि आज जब हम आज़ादी का अमरित महुत्सों मना रहे हैं, तो देश की आज़ादी को खत्रे में डालने वाले ऐसे अपराधों का भी जरूर अवलोकन करें, इससे आज की युवापीधी को लोग तंत्र के माइने और उसकी एहमियत समझने में और आसानी होगी